नमस्कार साथियों, Siddharth Bhaiya की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है और आप जुड़ चुके हैं एक ऐसे मुद्दे पर चर्चा करने के लिए जो कि रातों रात ये ट्विटर पर ट्रेंडिंग हो गया है। न्यूज़ चैनल्स पर एक breaking news के तहत सामने आया है कि अब माफिया से माननीय बने mukhtar ansari नहीं रहे। mukhtar ansari का अब निधन हो चुका है, मौत हो चुका है। कुछ लोग गैंगस्टर टर्न्ड पॉलिटिशियन कह रहे हैं, कुछ लोग टेररिस्ट नाम से भी संबोधित कर रहे हैं। जिक्र करते हैं आज इस सच्ची घटना का जो कि घट चुकी है उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में। बांदा के जेल में कहा गया है कि इनको धीरे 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 हार्ट अटैक आया और उसके बाद इन्होंने अपना देह त्याग दिया। तो mukhtar ansari अब नहीं रहे इस दुनिया में, जो कि यूपी के एक बहुत ही गद्दावर नेता, बाहुबलियों के बाहुबली माने जाते हैं mukhtar ansari, जिनका जन्म 1960 के आसपास हुआ था। आइए डिटेल में पता करते हैं कि आखिर क्या था मामला। ये देखिए, बांदा जेल में फिर बेहोश हो गिर पड़ा mukhtar ansari, एम्बुलेंस से पहुंचा अस्पताल। आखिर क्या हुआ था? हम सब इसी के ताक में हैं कि क्या ये खबर सही है, क्या ये खबर झूठी है, आखिर किस चक्कर में इनकी मौत हुई है, आखिर कौन है इनकी मौत के पीछे। ये सारी बातों का खुलासा इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि पूरे शहर में नाम चलता है, फोटो लगी है थाने में। पूरे शहर में नाम चलता है, फोटो लगी है थाने में, शेर जैसा जिगरा चाहिए हमको हाथ लगाने में। ऐसा इनके समर्थक बोला करते थे, mukhtar ansari को बोला करते थे। हालांकि पिछले बीसों साल से ये जेल की सलाखों के पीछे हैं और लगभग कई सालों से कभी उत्तर प्रदेश में तो कभी पंजाब में, कभी रोपड़ में ये जेल ट्रांसफर हुआ करता था। लेकिन समय की बात यह है कि ये वीडियो देखिए, इस वीडियो को आप देखकर एक अंदाजा लगा पाएंगे कि ये, ये वीडियो, अ, mukhtar ansari के बांदा जेल से निकलने के बाद इनको हॉस्पिटल ले जाया गया, वहां के हॉस्पिटल, और वहां के हॉस्पिटल से के एम्बुलेंस से इनको बाहर निकाला गया है। ये देखिए, इस इमेज में आप देख सकते हैं mukhtar ansari लेटे हुए हैं स्ट्रेचर पे और उनका हाथ लटक गया नीचे, and he is no more, he is dead now. So मैं बार बार इस वीडियो को नहीं दिखा सकता यूट्यूब के पॉलिसीज की वजह से, लेकिन mukhtar ansari अब नहीं रहे। कुछ टाइम पहले अभी मैं आपको एक सूचना दे देता हूं, मेरे पास एक ऐसा सर्कुलर आया हुआ है, उस सर्कुलर को मैं थोड़ा सा पढ़ रहा हूं। उस सर्कुलर को पढ़ने के बाद हमें अब ये यकीन हो चुका है कि mukhtar ansari अब नहीं रहे। ये मेडिकल बुलेटिन है, इसमें लिखा हुआ है आज शाम लगभग आठ बज के पच्चीस मिनट विचाराधीन बंदी mukhtar ansari पुत्र सुभान अल्लाह उम्र लगभग तिरसठ वर्ष को जेल कार्मिकों द्वारा रानी दुर्गावती मेडिकल कॉलेज बांदा में आकस्मिक विघट में उल्टी की शिकायत एवं बेहोशी की हालत में लाया गया। मतलब इनको हॉस्पिटल ले जाया गया क्योंकि इनको बांदा जेल में उल्टी की शिकायत हो रही थी और एक तरीके से बेहोश हो गए थे। मरीज को नौ doctors की टीम द्वारा तत्कालीन चिकित्सा की सुविधा उपलब्ध कराई गई, परंतु भरसक प्रयासों के बावजूद कार्डियक अरेस्ट के कारण मरीज की मृत्यु हो गई। और आज 28 मार्च 2024 आखिरी दिन था mukhtar ansari के जीवन का, उन्होंने अपना देह त्याग दिया। इससे पहले क्या हुआ था हम वो भी जानेंगे डिटेल में। कहा यह गया था, हिंदुस्तान टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक आप स्क्रीन पर देख सकते हो, कहा यह गया था कि अफजाल अंसारी जो कि mukhtar ansari के बड़े भाई हैं, इनका जो कि ऑलरेडी एमपी हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है गाजीपुर शहर से, गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट से, उनका कहना यह है कि mukhtar ansari को समय समय पे स्लो पॉइजन दिया जा रहा था, उनके खाने में पॉइजन मिलाया जा रहा था, जिस वजह से इनकी मौत हो गई है और कहीं ना कहीं इनके खानों में जेल के अंदर ही पॉइजनस सब्सटेंस दिया जा रहा था। इनका कहना है कि यह दूसरी बार हुआ है, लगभग 40 दिन पहले भी इनको पॉइजन दिया गया था और तत्काल में 19 मार्च को भी इनको पॉइजन दिया गया, जिसकी वजह से इनकी तबा तबीयत जो है और ख़राब हो गई थी। रोज़ा का टाइम चल रहा है दोस्तों, रोज़े के टाइम में आपको पता ही है कि अभी रमज़ान का टाइम चल रहा है और उसमें इनकी तबीयत और भी नासाज हो गई और गुजर गई है। आपको ये भी बता दें कि ये एक तत्कालीन एमएलए भी हैं और मऊ कॉन्स्टिट्यूएंसी से। इनफैक्ट मैं आपको बताते हुए कि क्योंकि मैंने तो काफ़ी रिसर्च की कर रखी है इसमें, काफ़ी मैंने किताब उताब मेरा लिखने का प्लान ऑलरेडी बन रहा है, मेरी किताब है जो कि पेंडिंग है, आने वाली है। मैंने criminalisation of politics in Uttar Pradesh में एक किताब लिख रहा था, वो भी इन लोगों के ऊपर ही थी, सबके ऊपर थी। यूपी पूर्वांचल में जितने भी बाहुबली पनपे हैं और नाइन एटीज़ नाइन्टीज़ का दौर कैसा रहा है पूर्वांचल का, ये सब मैंने किताब में लिखा हुआ है। मेरी किताब ऑलमोस्ट कंप्लीट ही है, लेकिन अब जो है थोड़ा रोक के और निकालेंगे किताब को क्योंकि ये मामला हो चुका है। डिटेल में आइए और समझते हैं मामला क्या हुआ था। ट्विटर पे अगर हम जाएं तो ट्विटर पे लिखा जाता है कि हार्ट अटैक के कारण इनकी मृत्यु हुई है mukhtar ansari, जो कि हेल्थ कंडीशन की वजह से डिटोरिएट हो गया है पूरा मामला। दोस्तों ये बता दें कि पूरे यूपी में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। मऊ के ये तत्कालीन विधायक हैं, जेल में रह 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 के ये चलाते हैं अपना पूरा का पूरा साम्राज्य। वहां से मऊ में सेक्शन 144 इंपोज कर दिया गया है। गाजीपुर में भी, जो कि अधिकतर जो इनका वर्चस्व गुजरा है वो गाजीपुर, बनारस, बलिया के क्षेत्रों में गुजरा है। मऊ के क्षेत्रों में हर जगह लगा दिया गया है लगभग 144 सेक्शन। पुलिस हर जगह के एसपी लोग तैनात हो चुके हैं, डीआईजी, आईजी जेल सब लोग तैनात हो चुके हैं। पांच बार एमएलए बन चुके हैं मऊ कॉन्स्टिट्यूएंसी से। इनके अलग अलग पार्टियों से संबंध भी हैं, जैसे सपा हो गया, बसपा हो गया, अलग अलग निर्दलीय विधायक हैं। इनकी खुद की एक पार्टी है कौमी एकता दल। और काफ़ी मतलब ट्विटर पे उस तरीके की कुछ मीम्स भी निकल कर आ रहे हैं, Ansari custody to police, I will walk but not in jeep please, सुरक्षा अपनी संकल्प हमारा यूपी पुलिस। अब काफ़ी सारी चीज़ें नजर आई। ये देखिए, मेडिकल रिपोर्ट में फिट निकला mukhtar ansari, मेडिकल कॉलेज से शिफ्ट किया गया जेल, भाई अफजाल ने लगाए थे आरोप। मतलब कि mukhtar ansari आज से ठीक दो दिन पहले फिर उसी अस्पताल में गए थे जिस अस्पताल में इनकी मृत्यु हुई है। उस अस्पताल में इन्होंने कहा, एक बयान भी दिया है, इन्हों इनका कहना है कि मुझे पॉइजन दिया जा रहा है, हल्का हल्का पॉइजन दिया जा रहा है। और इसी चक्कर में जब ये फिट करार दिए गए तो वापस इनको जेल में भेज दिया गया था। लेकिन आज फिर तबीयत नासाज हुई, उल्टी हुई, उल्टी के बाद बेहोश हुए, उसके बाद तुरंत दौड़कर इनको अस्पताल ले गया गया, तब इनकी मृत्यु हो चुकी थी। आपको ये जान के हैरानी होगी कि mukhtar ansari जो हैं उनके दादाजी एक फ्रीडम फाइटर थे जिनका नाम था Mukhtar Ahmad Ansari. Indian National Congress जो कि आईएनसी बनी थी अठारह सौ पचासी में, उसके one of the founding members भी रहे हैं mukhtar अहमद अंसारी। दिल्ली के सेंट्रल दिल्ली में इनके नाम से एक रोड भी है। साथ ही में 30 जून उन्नीस सौ तिरसठ को पैदा हुए थे यूसुफपुर। यूसुफपुर mukhtar ansari की जर्नी जो है वो लगभग, अब आ, मैं क्या ही बताऊं, जर्नी बहुत करीब से हम लोगों ने देखा है क्योंकि हम लोग तो वहीं पले बड़े हैं गाजीपुर में, वहीं स्कूलिंग भी की है, मेरा गांव भी उसी साइड पड़ता है, तो काफ़ी डिटेल में है सब मामला। लेकिन कभी डिटेल में बैठ के तसल्ली से बात करेंगे, इनके इनके पूरे चरित्र की चर्चा की बात करेंगे। लेकिन आज के डेट में ये है बड़ी इंपॉर्टेंट खबर। साथ ही में mukhtar ansari के दादा 1927 में कांग्रेस अध्यक्ष बने, मतलब कि जिनकी बात हम कर रहे थे। साथ ही में नाना ब्रिगेडियर उस्मान पाकिस्तान के जंग में शहीद भी हुए थे। इस बैकग्राउंड से कहा जाता है ये आते हैं। यूपी के सबसे बड़े माफियाओं में शुमार ये शख्स एक ऊंचे खानदान से ताल्लुक रखता है। मुख्तार के दादा आज़ादी से पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, तो नाना महावीर चक्र इनकी विजेता प्राप्त थी इनको। और जब से mukhtar ansari ने अपने होश संभाला है तब से कहा जाता है कि क्राइम के क्षेत्र में गाजीपुर से मामला चला। गाजीपुर में पहले साधु सिंह मकनू सिंह का इनको गैंग मिला, उसके साथ फिर बढ़ते गए, आगे बढ़ते गए। उसके बाद फिर ब्रजेश सिंह और कृष्णानंद राय की एक टीम बनी और mukhtar ansari की एक टीम बनी, जिस टीम में मुन्ना बजरंगी भी थे। काफ़ी कुछ बवाल हुआ, काफ़ी कुछ कॉन्ट्रैक्ट को लेकर किस्सा हुआ था। एक अलग कहानी है, एक अलग किस्सा है, वो एक अलग अध्याय है उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल का। सो बहरहाल यही जिक्र हो रहा है दोस्तों कि mukhtar ansari अब नहीं रहे। डिटेल में चर्चा करते हैं इस बात की, लेकिन उससे पहले हम चाहते हैं कल शाम को आप लोग जल्दी आएं। कल शाम को पाँच बजे उनतीस मार्च आ, हमारा एक ज़बरदस्त सेशन होने वाला है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, वेबिनार होने वाला है UPSC CSE 2025-26 पे, और ज़रूर आएँ आप लोग क्योंकि लाइव जूम के तहत हम लोग जुड़ेंगे और आपकी जो भी क्वेरीज होंगी, वैकेंसी से लेकर salary, qualification, previous year, full strategy, syllabus, हर एक बात पर हम जिक्र करेंगे। फेस टू फेस बात होगी और आपके एक एक क्वेश्चन लिए जाएंगे। तब तक हम लोग मिलते हैं अपने अलग वीडियो में। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन में लिंक है, गूगल फॉर्म को फिल करिए, टेलीग्राम पे आप लोग आइए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।